एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है। लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था। मूवी में ट्वीस्ट आने के बाद आगे क्या होगा कि हम एक्स्प्लेशन में जानेंगे। हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको लॉयर्स वाइफ ये कोरियन मूवी एक्स्प्लेशन करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा। बिना किसी देखे के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में गारेक्टर यंग हमें दिखाया जाता है। वो एक्च्वल में एक लॉयर है एक जगा पर वो क्राइम सीन पर पहुँच गया। इस क्राइम सीन पर बहुत सालों पहले मर्डर करकर उनकी बॉड़ी गार्ड दी थी। यंग के क्लाइन के फादर की बॉड़ी भी इसमें थी। क्लाइन इस सबसे बहुती डिस्टब हो गया और पुलीस से वह जगड़ा कर देता है। इस जगड़े को सौल करते होए यंग इस गड़े में गिर जाता है। इसके बाद उसकी वाइव जिसका नाम है यून यह हमसे इंटर्डूस होती है। यह बाइक राइड कर रही थी और उसके पीछे एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था। अचानक से वा रस्ते से गिर जाती है। यह टीनेजर ने नोटिस किया और वहाँ से चला गया। आज उसकी मदर इनला उसके बेटे का खैल रख रही थी। जब उन्होंने मदर इनला को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उससे पूछता है क्या ग्रैनमा को पता है कि मैं अड़ाप्टेड हूँ। ग्रैनमा को आफकोस पता था। यून गहती है तुम्हें कोई भी इंबारस होने की जरुवत नहीं है। तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो। इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया। वो फिर घर पर आता है शौर पकल अपने फाधर-इनलाओ को पिकाप किया, फाधर-इनलाओ कहता है घर जाने से पहले क्यों नहीं बियर ले ले फाधर-इनलाओ को बहुत इसके पास ओ Monsters कंख दो नहीं होने ले जाता था वहान की assistant झाड़ लहां दर गया और यहा दानसिंग कहाता है। घर पर यून का बेटा उसे कहता है कि मैं अडॉप्टेड हूँ इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते हैं यून ने उसे कहा है कि डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी तरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थी उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है उसे बहुत प्यार करती है वो कभी भी उसे अलग नहीं समझती है आज रात यून और यंग इंटिमेट हो गए यून ने आजकल नोटिस किया है कि वो सैडिस्वाइड नहीं हो पाती वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थी जो टीनेजर उसका बीचा कर रहा था वो ही उसका नेबर भी है उसे रात में भी दूरबीन से देख रहा था अगले दिन यून ने नोटिस किया कि वो लटका और उसके फादर ये दोनों हमेशा जगरते रहते आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी उस लटके को घर से निकलता थे यून भी उसका पीछा करती है वो डारेकल एक ठेटर में आया जहाँ पर एडल मुवी चल रही थी ठेटर में वो अकेला होता इस वज़े से मुवी चल नहीं रही थी पर यून ने भी वही तिकेट पाई किया यंग का जिस लटकी के साथ अफेर चल रहा है उसका नाम है कीम आज यंग फिर से कीम के पास आया हुआ था किम उसे कहती है मुझे लगता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ यंग कहता है तुम कन्फरम करने के लिए टेस्ट होगरा करवा लो जब वो यहाँ था तो कीम के दरवाजे पर कोई नौक करता है कीम ने उस आदमें से कहा था कि मैं घर पर नहीं हूँ पर फिर विर उसके घर पर पहुँच गया था यंग पूछता है कि यह है कौन पर कीम इस बात को इगनोर करती है यून जी इस टीनेजर लड़के की पीछे थी इसका नाम है शिन शिन और यून ने मूवी देखी और इसके बाद यून उससे गहती है कि हम दोनों एक दुसरे को जानते है तुम मेरे सामने ही रहते हो शिन ने फिर उसे लंज के लिए इन्वाइट किया और दोने एक जगा पर आते है इन्होंने बहुत सारी बात है कि आज यंग को बता चला कि कीम एक्चॉर में प्रेगनेंट है तो इस वज़े से ओटेंशन में था इसे के साथ साथ डॉक्टर का भी फोन आया था उसके फादर की भी तबियत बहुत खराब थी उनके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है इस सारी वज़े से ओडिस्टब हो गया और वो बहुत सारा ड्रंक करता है नेकसेर में हम देखते हैं कि केम को हस्पिटल में लेकर आया था उसका अबोशन करवा लेता है इसके बाद यंग यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते है कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है फादर इस बात को थोड़ा सा भी सिरेसली नहीं लेते है चेकप के बाद तुरन ये सब स्मोक कर रहे थे यंग हमेशा घर पर बहुत ही लेट आता है आज रात बेटा यून से भुचता है कि फादर अब तक घर क्यों नहीं आए क्या ओ जुट बोल रहे होंगे यून को इस बात पर बहुत ज़्यादा हसी आई पर फिर भी उसके मन में डाउट था तो जाकर वो यंग को देख कर आती है पर फॉर्चुनेटली यंग अपने आफिस में ही है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी वो बता रही थी कि मुझे लगा था कि शादी के बाद मैं बहुत ही सैटिसफाइट रहूंगे उसे लगता है कि जब वो अन्मैरिट थी तो उसके लाइफ में बहुत सारी एकसाइटमेंट थी इसके बाद यंग ने यून से कहा कि कॉनफरेंस के लिए मैं दो-तीन दिन बाहर जा रहा हूँ पर एक्चॉल में वो कीम के साथ हॉलिडे पर जा रहा था गर की साफ सफाई करते हूँ यून ने सब चीजे निकाली इसमें एक लाइट भी था वो पहले बहुत सारी मौंटन ट्रेकिंग क्या करती थी पर अब उसने डिसाइड किया क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते हूँ शिन यून से गयता है थोड़े मंस में मैं हमेशा के लिए अमेरिका चले जाने वालो तब तक अगर तुम चाहो तो मेरे साथ अफेर कर सकती हो यून इस पर सिर्फ हस देती है उपर मौंटन पर चड़कर ये आराम कर रहे थे तब ही शिन ने यून को किस कर लिया इसे के साथ इनका फिर स्टार्ट हो गया था यंग कीम के साथ एंज़ा कर रहा था पर अचानक से उसके फादर की दवेद बहुत ही खराब हो गए उन्हें होस्पिटल में एडमिट किया जाता है वो जल्दी से घर पर वापस आ रहा था पर कीम उसके साथ गाड़ी में ही इंटिमेट होने लगती है इसे के पैरलल में हम देखते हैं एक डिलिवरी मैन अपने फ्रेंज के साथ बहुत ज़्यादा ट्रंक हो गया अब रात हो चुकी थी और ये दोनों एक दुसरे के आमने सामने आये यंग ने उस आदमी को टकरा दिया उसे बहुत ज़्यादा चोट आ गई थी वो जल्दी से उसे अपने गाड़ी में डालता है और होस्पिटल में छोड़ दिया कीम को घर चुटने के बाद वो अपने फादर के पास होस्पिटल में आया उसके फादर खुन की उल्टिया कर रहे थे इस सब बातों से और डिस्टर्ब हो गया था यून उसके पास आकर उसे सहरा देती है सारी चीजों को उसने आज बहुत यच्छे से हैंडल किया था कुछी दिनों में यंग के फादर की डेथ हो गए वो अपने फादर का सब सामान में एक रहा देख रहा था अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंट कर रहा था उसकी मदर ने कहा ये लाइफ में फर्स बार मैं सही तरीकी से फ्री हूँ फादर तो अल्रेडि मेंटल हस्पिटल में थे तो मदर ने उनके लिए वेट नहीं किया था उसको अल्रेडि किसी और के साथ अफेर चल रहा है वो उसके साथ खुश है और उसे के साथ रहना चाहती है जब यंग और यून एक साथ अकेले थे तो यंग उसे कहता है तुमने सब कुछ चीज़े बहुत अच्छे से हैंडल की वो जब बहुत अच्छा लगा वो उसके लिए बहुत थैंक्फूल था वो यून से भार तो करता है पर अपनी चीटिंग की आदत छोड़ नहीं पाता इसके बाद नेक सिन में यून और शिन ये दोनों फेस से मूवी देखने के लिए आए हुए थे यही बड़ी इंटिमेट हो जाते प्रिवियसली यंग ने जिस डिलूरी मैन को हिट कया था वो उसके पास रिक्वेस्ट करने के लिए आया कहता है प्लीज कोई भी चार्जेस प्रेस मत करना उसकी पूरी फैमिली उस पर डिपेंडन्ट थी यंग ने उसे हाग कहा पर वो इसे इग्नोर कर देता है नेक सिन में शिन और यून ये यून के स्टूडियो में दोनों अकले थे यून उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी तभी शिन के फादर ने इन दोनों को पकड़ लिया शिन के फादर बहुत जाता गुसा थे वो यून को कन्फरेंट कर रहे थे तभी शिन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खूनाने लग गया था तो फादर उससे हस्पिटर लेकर जाते है गर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे तो उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अडॉप्टेड हूँ तभी सही होता यून ने कहा कि तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अगले सीन में हम देखते है कि यंग की मदर अपने न्यू पार्टनर के साथ इस कंट्री को छोड़ कर जा रही थी उसे छोड़ने के लिए यंग की पूरी फैमिल एरिपोर्ट पर आते है हसी कुशी उसे गुड़बाय का शीन के फादर को इनके बारे में पता चलने के बाद भी शीन जाकर यून से मिल आता है इन दोलोंने अपना अफेर कंटिन्यू किया था इन सब बातों से परिशान होकर शीन के फादर डारेक्ली यंग के पास आए उसे सब कुछ बात बता देते है एक्चुल में उन्होंने शीन के पीछे एक प्राइविट डिरिक्ट्व लगाया था इस वज़े सुने पता चला था सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया इस बात से यंग डिस्टब हो गया और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए कहता है वो रात में घर पर आया इसके बारे में यून से कुछ भी बात नहीं करता आज रात भी शांती से सो गए अवली दिन हम देखते हैं यंग ने जिस डिलिवरी मैन को हिट किया था वो यह उसके घर का रसा ढून रहा था चलते चलते वो यंग के बेटे सही मिला वो उसे गाड़ी पर बिठा कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टब है यंग ने उस पर चार्जेस प्रेस किया थे इस वज़े जो उसकी जॉब चली गई डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़ी में एक साथ क्या कर रहे थे यह उसकी अकेले की गलती नहीं थी पर फिर भी उसे ही बनेश्मेंट मिल रही थी डिलिवरी मैन को लगता है कि जॉब चले जाने के पाथ उसकी पूरी लाइब बरबाद हो चुकी है और यंग को ही दोशी मानता है उसे का बदला लेने के लिए उसमें उसके बेटे को डारेक्ली बिलिंग से नीचे किरा दिया ये डिलिवरी मैन भी पहले नैशनल प्लेयर हुआ करता था वो अंडर करता है ये उसकी लाइब यहां कैसे पोची और उसने भी सुसाइड कर ली अपने बेटे की डेड़ बोड़ी को रिकगनाईस करने के लिए यून और यंग को बुलाए गया ये देखकर ये दोनों बहुत रोते है थोड़ा टाइम बीट कया ये दोनों घर पर आते थे और बहुत रोते थे यून को पता था कि यून उस पर चीट कर रही है और इस बात से और वी जादा गुशा था उसने फिर किम को यून के सामने ही कॉल लगा यूने सब सुन रही थी उसे पुशता है क्या तुम्हें कोज भी फरक नहीं पड़ता यून कहती कि तुम्हें जो अच्छा लगे वो तुम कर सकते हो यून उस पर बहुत जादा गुशा होगा कहता है तुम्हें टीनेजर के साथ कैसे आफेर कर सकते हो यून भी उस पर गुशा होगी कहती है तुमने भी तो अफेर किया था ये दोनों एक दुसरे को माफ नहीं कर सकते है इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई फाइट करते करते यून की वज़े से यून के हाथ पर चोट आके उसे हो हस्पिटर लेकर आता है यून को उसने घर चोड़ दिया और कीम से मिलने के लिए उसके घर पर आया कीम उसे कहती है कि आज रात में खर पर नहीं हूँ पर यून को उसके बहुत ज़़ादा ज़रूरत थी उसके घर पर जाकर जबर्देसी डोर नौक करता है आज रात कीम किसी और के साथ थी इस बात से यंग को बहुत बुरा लगा उसे ब्रेक अब कर लेता है यून को भी किसी की जरुवत थी वो शेन को बुलाती है और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है घर आने के बाद हम उसे आइसक्रीम खाता देख सकते है और डारेकली नेक सीनमे में दिखाया कया है कि वो हस्पिटल में थी वो प्रेगनेंट है वो कभी भी मदर बन नहीं सकती थी इसे वज़े से अपने बेटे को उनने अडॉप्ट किया था वो प्रेगनेंट है ये एक तरीक का मिरेकल था अब बहुत दिन बीच चुके थे यंग और यून ये दोनों अलग-अलग रह रह रहे थे यंग को जब पता चला कि यून ट्रेगनेंट है तो उसके पास हो आता है कहता है प्लीज फिर से मेरे पास आजाओ यून उसे मना करती है कहती है ये चाइल्ड तुम्हारा नहीं है यंग ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था तो मैं उसे अपना ही बेटा मानता था मुझे तब भी कुछ भी फरक नहीं पड़ा था और अब भी नहीं पड़ेगा वो फिर से बुछता है कि प्लीज मेरे पास वापपस आजाओ यून इस बार भी उसे मना कर देती है पहले अफेर तो यंग नहीं किया था उसे इन और करता था टाइम नहीं देता था उसकी नीर्ज को कम्प्रीट नहीं करता था तो इसी वज़े से यून ने उस पर चीट किया यहीं चीज वो फिर से रिपीट नहीं करना चाहती वो अपनी लाइफ से खुश थी अपने बेबी के लिए एक्साइटेर थी तो मौन करकर लाइफ को इंब्रेज करना सीख लेती है इसी तरीके से यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया